हेलो दोस्तों, राधे राधे। और इस विंटर हम बना रहे हैं मेथी के लड्डू। इसके लिए मैंने ये घी गरम कर लिया है और इसमें मैंने दो तीन इलायची और एक लौंग डाल दी है। जब ये अच्छे से चटक जाए तो इसमें हम डालेंगे गेहूँ का आटा। आप जिस क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उतनी मात्रा में आप आटा ले सकते हैं। इस तरह से हम इसमें गेहूँ का आटा मिला देंगे और फिर इसको लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कलर का इसको हमको भूंज लेना है। इसको भूंजने में आपको 10 से 15 मिनट लगेंगे, क्योंकि ये आटा भूंजने में बहुत टाइम लेता है और कंटिन्यू इसको चलाते रहना है, नहीं तो ये नीचे से लग सकता है। बराबर इसको इस तरह से भूनना है। क्या मेथी में आटा मिल जाता है तो उसका जो स्वाद है वो कड़वा नहीं लगता है, इसलिए हम लोग आटा भूंज के मेथी के लड्डू में मिला देते हैं। मैंने पहले ही मेथी को धो के सुखा के उसका पाउडर बना के रख लिया है। इतने आटे में मैं दो या तीन चम्मच ही मेथी का पाउडर डालूँगी। ये देखिए मेरा आटा भुन चुका है। इसको भूनने में मुझे दस मिनट लग चुके हैं और अभी इसको और थोड़ी देर और भूनेंगे। ये देखिए दानेदार हो गया है भूनते भूनते आटा। इसको फिर भी हम थोड़ी देर और भूनते हैं जिससे इसमें कच्चापन ना रहे। और जब ये आटा अच्छी तरह से भुन जाएगा तो हम इसको किसी बर्तन में खाली कर लेंगे। और उसके बाद फिर आप जो भी ड्राई फ्रूट्स डालना चाहते हैं वो इसमें मिला सकते हैं, क्योंकि मुझे सारे ड्राई फ्रूट पीस के बनाना है, क्योंकि दांतों के कारण चबाने में दिक्कत होती है, इसलिए मैं इसको सारे सामान को पीस के बनाऊंगी। इसके बाद ये मैंने सौ ग्राम काजू लिए हैं और ये गोंद गोंद अच्छी रहती है और ठंड में ज़रूर खाना चाहिए लड्डू में मिला के या किसी भी फॉर्म में, और इससे ताकत आती है। तो ये देखिए पहले मैंने काजू घी में थोड़े से फ्राई कर लिए, फिर उसके बाद ये गोंद। ये गोंद जब फूलती है तो इस तरीके से ये चिपक जाती है, पर आपको अच्छे से इसको पूरी तरीके से रोस्ट कर लेनी है, नहीं तो ये अगर कच्ची रह जाएगी तो दांत के बीच में आ सकती है। इसलिए इसको पलट पलट के अच्छे से, ये देखिए रोस्ट होने के बाद फूल जाती है। इसको अच्छे से रोस्ट कर लेना है। ऐसे ही मैं बाकी गोंद को भी इसी तरीके से रोस्ट कर दूँगी। इसको हम निकाल लेते हैं। ये अच्छे से देखिए हो चुकी है, अंदर से कच्ची नहीं है। फिर इसके बाद बादाम, उसको भी इसी तरह से घी में कर लेना है। ज़्यादा देर तक नहीं रखना है, नहीं तो कड़वा स्वाद आएगा। केवल इतना कि उसकी जो नमी है वो निकल जाए, क्योंकि हम लड्डुओं को स्टोर करके रखेंगे एक महीने तक, इसलिए। और उसके बाद ये मखाने घी में भुंजे हुए, और ये हमारी गोंद, और ये हमारी बादाम भी भुन चुकी है। अब इन सब का हम पेस्ट बनाएँगे। ये मैंने गोंद का पेस्ट बनाया है, ये देखिए गोंद पिसने के बाद बिल्कुल, क्योंकि जिनके लिए लड्डू बन रहे हैं उनके दांतों से बड़ी तकलीफ़ है, तो बिल्कुल हर चीज़ को मैं एकदम बारीक पीस के छान के फिर बना रही हूँ। अब मेवा को भी हमको इसी तरीके से एकदम पीस लेना है। ये देखिए ये मेवा भी मेरी पिस चुकी है और इन सबको ये मेरे मखाने पिस चुके हैं और एक बड़े बाउल में इस सबको मेरे को मिला देना है। मखाने, गोंद, काजू और बादाम का पेस्ट, और इसमें जो थोड़े बहुत बड़े बड़े ये देखिए साइड में आ रहे हैं, इनको हम साइड कर लेंगे निकाल निकाल के। ये देखिए इस तरीके से मैंने सारे बीन बीन के अलग कर दिए और इसमें सिर्फ पाउडर ही पाउडर फॉर्म है। ये देखिए बिल्कुल कोई भी ऐसा नहीं कि जो दांत के बीच में आए तो दिक्कत हो। और सबको अच्छी तरीके से मिला देना है। मैं बार बार उसमें से छांट ले रही हूँ कि कहीं कोई बड़ा टुकड़ा ना रह गया हो। और अब हम क्योंकि मेथी के लड्डू बन रहे हैं इसलिए हम इसमें गुड़ का प्रयोग करेंगे, शक्कर का नहीं। गुड़ को केवल गर्म करना है, चाशनी नहीं बनानी है, केवल वो गर्म हो जाए और फिर ये छन्नी की सहायता से कि कोई गंदगी ना हो उसमें, सब पेस्ट को मिला के और फिर ये हमारे लड्डू तैयार। मैंने आधे लड्डू बना के रखे हैं और आधा पाउडर रखा है, इसमें मैं और कड़वा मिलाऊँगी।